हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं CA रुचि गोयल। सब लोग बोल रहे थे कि क्या Income Tax की ड्यू डेट एक्सटेंड हो गई है, इस पे प्लीज़ कोई अपडेट दीजिए। तो उसी अपडेट को शेयर करने के लिए मैं आपके साथ आज ये वीडियो बना रही हूँ। इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि कौन-कौन से ड्यू डेट्स की बात हो रही है और क्या-क्या extension की बात हो रही है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे एक Representation लगाया गया है economic cell Bharatiya Janata party Rajasthan ने। अब खुद बीजेपी पार्टी ने एक रिकमेंडेशन लगाया है, Representation लगाया है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जी को, जिसमें उन्होंने बोला है कि आप प्लीज़ टाइमली हमें बता दीजिए और ड्यू डेट एक्सटेंड कर दीजिए इन सब Compliances की। तो क्या-क्या Compliances आइए एक बार हम उनको देख लेते हैं। आईटीआर के लिए नॉन ऑडिट जो कि करंट डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर है, वो थर्टी फर्स्ट मार्च तक का extension रिक्वेस्ट मांगा है। टैक्स ऑडिट रिपोर्ट्स जो कि अगेन थर्टी फर्स्ट दिसंबर है, उसका ट्वेंटी एट फरवरी तक का ड्यू extension मांगा है। आईटीआर फॉर अदर पर्सन्स जो कि इसमें कवर होंगे टैक्स ऑडिट रिपोर्ट के अंदर, वो उनकी ड्यू डेट करंटली जो है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी है, उनका भी थर्टी फर्स्ट मार्च तक का extension मांगा है। इसी के साथ साथ सिर्फ इतना ही नहीं, Income Tax के लिए ही नहीं, GST के लिए भी उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि जो annual return है, चाहे वो एटीन नाइनटीन की हो चाहे नाइनटीन ट्वेंटी की हो, उनकी ड्यू डेट जो है वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर है, उसको भी आप please kindly due date extend कर दीजिए, एटीन नाइनटीन की जनवरी तक कर दीजिए और नाइनटीन ट्वेंटी की थर्टी फर्स्ट मार्च तक कर दीजिए। इसी के साथ जो विवाद से विश्वास स्कीम है उसकी करंटली आपको Representation की आपको जो नोटिस देना है, आपको डिक्लेरेशन देनी है, उसकी ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, तो उसको भी extension मांगा है थर्टी फर्स्ट मार्च तक का। उसके बाद कंपनीज फ्रेश स्टार्ट स्कीम जब एक्सपायर होने वाली है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, अगर आपने कोई लेट फी पे नहीं की थी या फिर कोई annual returns पास की पे नहीं की थी, फाइल नहीं की थी, तो फाइल कर सकते थे बिना लेट फी पे किए। थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक का टाइम था, आपको उसका ड्यू डेट extension मांगा गया है थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक का। एलएलपी मॉडिफाइड सेटलमेंट स्कीम के लिए भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर से थर्टी फर्स्ट मार्च तक का extension टाइम मांगा गया है। हमारी खुद की बीजेपी ने ये रिक्वेस्ट की है कि ड्यू डेट्स प्लीज एक्सटेंड कर दो, टाइमली एक्सटेंड कर दो, ताकि अकॉर्डिंगली सब लोग उस पर काम कर पाएँ। नेक्स्ट उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि कंसिडरिंग कि आप सिचुएशन जानते ही हो और नेशनल बिल्डिंग में हेल्प करते हुए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ड्यू डेट्स को एक्सटेंड करें, ऑडिट रिपोर्ट्स की डेट को एक्सटेंड करें और सबको सपोर्ट करें। रीजंस जो उन्होंने दी अगेन वो यही दी हैं, कोविड नाइन्टीन पैंडमिक को देखते हुए, क्योंकि अभी भी रिजोल्यूशन नहीं आया है, लोग अपनी फुल कैपेसिटी पे काम नहीं कर रहे हैं। साथ ही फॉर्म अपडेशन बहुत लेट हुआ, वन फर्स्ट दिसंबर तक यूटिलिटी अपडेट होती रही है, तो आप प्लीज ड्यू डेट को एक्सटेंड कर दीजिए। स्टाफ एंड टेक्निकल लिमिटेशंस हैं, चाहे वो टेक्नोलॉजी को लेके हो चाहे वो स्टाफ को लेके हो, दोनों ही फुल कैपेसिटी अवेलेबल नहीं है। रिस्क एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ एक्सटेंड कर दीजिए। अब उन्होंने बताया कि जो करंट सिचुएशन है वो ऐसा है कि बहुत सारे ड्यू डेट्स इकट्ठे थर्टी फर्स्ट दिसंबर, आज है ट्वेंटी सिक्स दिसंबर, और चार दिन के बाद इन सारी Compliances की ड्यू डेट फॉल कर रही है, सारी Compliances एक ही दिन। आप कैसे सोच सकते हैं इस सिचुएशन में जहां ऑलरेडी लोग बड़े ही प्रॉब्लम में हैं, फुल कैपेसिटी में काम नहीं हो रहे, स्टाफ की शॉर्टेज है, टाइमिंग की शॉर्टेज है, कई कई सिटीज़ में नाइट लॉकडाउन है, इन सबको कंसिडर करते हुए सारी ड्यू डेट्स इकट्ठे फॉल करना और सबको कंप्लाई करना अभी पॉसिबल ही नहीं है। तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि मैडम जी प्लीज़ हमारी ड्यू डेट एक्सटेंड कर दीजिए। एक बार मैं आपको उस पर नज़र दिलाना चाहूँगी कि कि कौन कौन सी रिप्रेजेंटेशंस लगी थी हमारे फाइनेंस मिनिस्टर के आगे कि ड्यू डेट्स को प्लीज एक्सटेंड कर दिया जाए। आप देख सकते हैं कॉन्टिन्यूसली सारे टैक्स बार एसोसिएशंस ने, सारे प्रैक्टिस एसोसिएशन ने, सारे जो जो एजेंसीज हैं, जो सी एजेंसीज हुई या फिर आप कुछ भी कह सकते हैं, सारी एजेंसीज ने रिक्वेस्ट की थी, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ने रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़ ड्यू एक्सटेंड कर दीजिए। कॉन्टिन्यूसली पूरा महीना हो चुका है, पूरा मंथ एक ही चीज़ चल रही थी कि please income extend income tax and GST return, extend income tax and GST return due date, extend tax और ड्यू डेट। आप देख सकते हैं बिल्कुल डे टू डे अपडेटेड है इसमें। आप देख सकते हैं रोज़ एक ना एक एप्लीकेशन रोज़ लगाई जा रही है, रोज़ एक ना एक रिप्रेजेंटेशन दी जा रही है, चाहे वो टैक्स एसोसिएशन हो चाहे सी एसोसिएशन, सबने कि प्लीज़ ड्यू एक्सटेंड कर दी जाए। बट गवर्नमेंट की तरफ से एक भी सिंगल रिस्पांस अभी तक नहीं आया है। ये भी न्यूज़ में ही आया था जो सीएनबीसी ने रिपोर्ट किया कि कंसिडर किया जा रहा है। गवर्नमेंट ने खुद अभी तक एक भी इंडिकेशन नहीं दिया है, ना ही पोर्टल पे अपडेट है, ना ही कोई नोटिफिकेशन है, ना कोई सर्कुलर है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है सीतारमन जी की प्लीज़ ड्यू डेट एक्सटेंड कर दीजिए। सब लोग बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, एक्स्ट्रा फोर्स्ड कैपेसिटी में वो काम कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रेशर में हैं लोग। प्लीज़ आप ड्यू डेट एक्सटेंड करके थोड़ा रिलीफ दीजिए। अब आने ही वाला है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, आप थोड़ा सा टाइमली बताएंगे, हम सबके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। तो ये आज की रिप्रेजेंटेशन मैंने आपको डिस्कस की है, जिसमें आपको रिक्वेस्ट किया गया है, सीतारमन जी को रिक्वेस्ट किया है कि ड्यू डेट्स को एक्सटेंड कर दिया जाए, सारी ही सारी ड्यू डेट एक्सटेंड कर दीजिए, ना कि सिर्फ Income Tax के हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, GST की रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हर तरीके से आपको रिक्वेस्ट की जा रही है कि आप असेसीज के फेवर में डिसीजन लें। होपफुली बहुत जल्दी हमारे हमें इसका रिस्पॉन्स मिल जाएगा। बट मैं आपको बार बार क्लैरिफाई कर रही हूँ और अभी दोबारा क्लैरिफाई कर देती हूँ कि ड्यू डेट किसी की भी अभी तक एक्सटेंड नहीं हुई है। जहाँ से भी न्यूज़ आ रही है फेक न्यूज़ है बिल्कुल। जब तक कोई नोटिफिकेशन या सर्कुलर नहीं आएगा आप please due due date extension मत मानिएगा, किसी की मत सुनिएगा, कोई भी ड्यू डेट अभी तक एक्सटेंड नहीं हुई है। तो इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए ताकि हम आपको लाइव अपडेट्स देते रहें। हमारा चैनल भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. Thank you.